जय हिंद साथियों, बिहार पुलिस सिपाही की परीक्षा के लिए आज के इस वीडियो में एक न्यू मॉडल प्रैक्टिस सेट लेकर आए हैं। तो साथियों, जिनका भी एग्जाम 1 अक्टूबर, 7 अक्टूबर और 15 अक्टूबर को है, तो साथियों आज का सेशन आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। और साथियों, इस मॉडल प्रैक्टिस सेट में आपको 60 प्रश्नों के सही सही आंसर करने हैं। तो साथियों, आप सभी पूरा सेशन को ध्यानपूर्वक देखें। तो चलिए फटाफट से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो साथियों, सेशन का पहला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों की अवधि कितनी है? वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आप सभी आंसर कीजिए। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्यों की अवधि कितनी होती है? तो साथियों, यहाँ पर पहले प्रश्न का आंसर क्या होगा? देखिए, सुरक्षा परिषद में टोटल 10 अस्थायी सदस्य देश है, जिनका चयन जो है ये प्रत्येक 2 साल के लिए किया जाता है। और देखिए साथियों, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में टोटल 5 अस्थायी सदस्य देश होते हैं, 10 अस्थायी होते हैं और 5 अस्थायी होते हैं। तो 5 अस्थायी सदस्य देशों के नाम याद रखें, एग्जाम में प्रश्न बनेगा। तो देखिए कौन कौन से हैं, तो चाइना है, फ्रांस, रूस, यूके और अमेरिका। ये सुरक्षा परिषद में 5 अस्थायी सदस्य देश है, ध्यान रखें। दूसरा प्रश्न है, गरबा एक नृत्य है। चलिए आंसर कीजिए, गरबा किस राज्य की प्रसिद्ध नृत्य शैली है? तो साथियों, यहाँ पर दूसरे प्रश्न का सही जवाब है गुजरात। याद रखिएगा, गरबा जो है ये गुजरात की प्रसिद्ध नृत्य शैली है। बिहू पूछा जाता है, ये कहाँ का नृत्य है? तो साथियों, बिहू जो है ये असम का नृत्य है। झूमर भी पूछा जाता है, तो ये राजस्थान का है, सभी को ध्यान रखें। आगे देखिए, अपने 100वें अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट मैच में दोहरा शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी का नाम क्या है? बिल्कुल टॉप लेवल का प्रश्न है, आंसर कीजिए। तो साथियों, यहाँ पर तीसरे प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा? तो जो रूट। याद रखिएगा, अपने 100वें अंतर्राष्ट्रीय टे, टेस्ट मैच में दोहरा शतक लगाने वाले पहले खिलाड़ी का नाम है जो रूट, याद रखिएगा, और ये इंग्लैंड के कप्तान है। आगे देखिए, किसने कहा लोकतंत्र एक सरकार है जो लोगों के लिए, लोगों द्वारा और लोगों से है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर आप सभी स्टार मार्क कर लीजिए।
तो साथियों, किसने कहा था लोकतंत्र एक सरकार है जो लोगों के लिए, लोगों द्वारा और लोगों से है? तो साथियों याद रखिएगा, ये कहा था अब्राहम लिंकन ने। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, अब्राहम लिंकन ने। आगे देखिए, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस भारत में कब मनाया जाता है? साथियों आप सभी को बिल्कुल सोच समझकर आंसर करना है और टारगेट को ध्यान रखना है। आज आपको कम से कम 60 प्रश्नों के सही सही आंसर देने हैं। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है, वन महोत्सव भारत में एक वार्षिक वृक्षारोपण का त्यौहार है, ध्यान रखेंगे। और इसकी शुरुआत कब होती है? तो 1950 से। वन दिवस की शुरुआत जो है 1950 में केंद्रीय कृषि मंत्री डॉक्टर के एम मुंशी द्वारा किया गया था, ध्यान रखेंगे। और वन दिवस प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है 21 मार्च को, ध्यान रखेंगे कब? 21 मार्च को। आगे देखिए, मशहूर पेंटिंग हंस दमयंती किसने बनाई? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से आंसर कीजिए आप सभी। तो साथियों मशहूर पेंटिंग हंस दमयंती इसको किसने बनाई थी? तो याद रखिएगा राजा रवि वर्मा ने। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार मार्क करके रखना। मशहूर पेंटिंग है हंस दमयंती, इसको किसने बनाया? तो राजा रवि वर्मा ने। आगे देखिए, सार्क का संक्षिप्त रूप क्या है? यहाँ पे सार्क का फुल फॉर्म पूछा गया है। देखिए सार्क की स्थापना की बात करें तो 8 दिसंबर 1885 को इसकी स्थापना होती है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो नेपाल की राजधानी काठमांडू में। और सार्क का फुल फॉर्म क्या होता है? तो याद रखिएगा, हिंदी में दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन और इंग्लिश में South Asian Association for Regional Cooperation, दोनों आपको ध्यान रखना है। आगे देखिए, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? साथियों आप सभी को बिल्कुल सोच समझकर आंसर करना है और एक भी प्रश्न को स्किप नहीं करना है। सारे प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो साथियों भारत की पहली महिला राष्ट्रपति बहुत ही सिंपल है, कौन थी? तो प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में द्रौपदी मुर्मू है। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है, संविधान की प्रस्तावना किससे प्रारंभ होती है? तो साथियों यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है, संविधान की प्रस्तावना किससे प्रारंभ होती है? तो याद रखिएगा हम भारत के लोग शब्दों से। अब देखिए प्रस्तावना की बात करें तो प्रस्तावना को संविधान सभा के सामने किसने पेश किया था? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। कब किया था?
तो 13 दिसंबर 1946 को। और प्रस्तावना में अभी तक एक बार ही संशोधन किया गया है, कब? तो 1976 में। और बयालीसवां संशोधन था, इसके तहत प्रस्तावना में तीन शब्दों को जोड़ा गया, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता को, याद रखिएगा। और प्रस्तावना में तीन प्रकार की न्याय की व्यवस्था की गई, कौन-कौन? सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक न्याय। उर्दू खाली स्थान की शासकीय भाषा है। चलिए 10 के लिए आंसर कीजिए। तो साथियों उर्दू जो है ये जम्मू और कश्मीर की शासकीय भाषा है। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। कोंकणी पूछा जाता है किस राज्य की शासकीय भाषा है, तो गोवा। कोंकणी जो है गोवा राज्य की शासकीय भाषा है, ध्यान रखेंगे। लक्षद्वीप का पूछे तो मलयालम है, ध्यान रखें। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्यों को नामित किया जाता है? चलिए 11 के लिए आंसर कीजिए। देखिए साथियों राज्यसभा की बात करें तो ये एक अस्थायी सदन है, ये कभी भी भंग नहीं होता है। इसके सदस्यों का कार्यकाल छः वर्षों का होता है। और राज्यसभा की अधिकतम संख्या पूछे तो 250 है और वर्तमान में पूछे कितने हैं तो 245। तो इस फैक्ट को ध्यान रखना है, राज्यसभा की अधिकतम सदस्य संख्या 250 हो सकती है, लेकिन वर्तमान में कितने हैं तो 245 है। तो राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्यों को नामित किया जाता है तो याद रखिएगा 12 सदस्यों को। राष्ट्रपति शासन में राज्य का प्रमुख शासन, शासन संचालन कौन होता है? चलिए 12 के लिए आंसर कीजिए। राष्ट्रपति शासन में राज्य का प्रमुख शासन संचालक कौन होता है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है राज्यपाल होता है, ध्यान रखेंगे। तो बी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो भारत के राष्ट्रपति। लेकिन राज्यपाल को शपथ कौन दिलाता है? तो हाई कोर्ट। जिस राज्य का राज्यपाल है उसी राज्य के हाई कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वही शपथ दिलाते हैं। आगे देखिए, सभा के विचार विमर्श के लिए मार्गदर्शन करने के लिए उद्देश्य संकल्प आंदोलन का प्रारंभ खाली स्थान द्वारा किया गया था। चलिए किसके द्वारा किया गया था, फटाफट से आंसर कीजिए तेरह के लिए। और साथियों जिसने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सभी सेशन को साथ में लाइक भी करते चलें। तो यहाँ पर इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? तो याद रखिएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। पंचायती राज व्यवस्था में एक मध्यवर्ती स्तर है जिसके रूप में जाना जाता है। देखिए पंचायती राज की बात करें तो ये 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से प्रारंभ हुआ था राजस्थान के नागौर से। और पंचायती राज को लागू करने वाला दूसरा राज्य पूछे तो आंध्र प्रदेश था।
तो यहाँ पर चौदहवें प्रश्न का सही जवाब है पंचायत समिति। याद रखिएगा कौन सा हो जाएगा इसका आंसर, पंचायत समिति। भारतीय राज्यों की भाषाई आधार पर पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था? चलिए पंद्रह के लिए फटाफट से आंसर कीजिए। तो साथियों भाषाई आधार पर राज्यों का पुनर्गठन 1956 में किया गया था और भाषाई आधार पर अलग होने वाला सबसे पहला राज्य पूछे तो आंध्र प्रदेश था। न्यायालय में निष्पक्ष मुकदमे के लिए भारतीय संविधान तीन अधिकारों की व्यवस्था करता है। निम्नलिखित में से कौन सा उन तीन अधिकारों में से एक नहीं है? चलिए सभी ऑप्शन को ध्यान से देखिए। तो देखिए किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से ज़्यादा सज़ा नहीं मिलेगी, ये तो है। भारत में पैदा हुए सुनवाई सॉरी भारत में पैदा हुए सुनवाई नहीं की जाएगी किसी भी व्यक्ति पर विदेशी कानूनों के हेतु, ये गलत है। बाकी सब सही होगा तो ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। यहाँ पे क्या पूछा गया है कि न्यायालय में निष्पक्ष मुकदमे के लिए भारतीय संविधान तीन अधिकारों की व्यवस्था करता है, तो उसमें उन तीनों अधिकारों में से कौन नहीं है, तो ये नहीं है बी। ठीक है, आगे देखिए, संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब समाप्त किया गया? चलिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, फटाफट से आंसर कीजिए। संपत्ति के मौलिक अधिकार को कब समाप्त किया गया? तो हमने आपको बहुत बार बताया है, ये समाप्त किया गया 1978 में। और कौन सा संशोधन था? तो चौवालीसवां। और संपत्ति के अधिकार को अब बना दिया गया है कानूनी अधिकार, लीगल राइट, और इसे रखा गया है अनुच्छेद 300 ए में, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित विकल्पों में से किसके सदस्य राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं? चलिए 18 के लिए आंसर कीजिए फटाफट से। तो साथियों किसके सदस्य राज्यों के मुख्यमंत्री होते हैं? तो याद रखिएगा राष्ट्रीय विकास परिषद। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। अच्छा, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? तो 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। इसे भी ध्यान रखें, पूछा जाएगा। थॉमस कप का संबंध किस खेल से है? और साथियों अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो आप लोग तुरंत कमेंट करके पूछिए। तो देखिए थॉमस कप का संबंध जो है ये है, याद रखिएगा, बैडमिंटन से। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है, बैडमिंटन। हॉकी से संबंधित भी कप याद रखिएगा, जैसे आगा खां कप हो गया, Rangaswamy cup, Beighton cup hockey से संबंधित है। बैडमिंटन से तो थॉमस कप हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। और बास्केटबॉल से एक कप याद रखना है, नेहरू कप।
नेहरू कप किस खेल से संबंधित है? तो बास्केटबॉल से। महिला समानता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? साथियों बिल्कुल सेलेक्टेड क्वेश्चन है, चलिए आंसर कीजिए फटाफट से। देखिए महिला समानता दिवस जो है ये प्रतिवर्ष 26 अगस्त को मनाया जाता है। यह दिवस अमेरिका में महिलाओं के मताधिकार के पारित होने का प्रतीक है, इसलिए महिला समानता दिवस प्रत्येक वर्ष 26 अगस्त को मनाया जाता है। ग्रीन बैंकिंग का क्या अर्थ है? बिल्कुल टॉप लेवल का प्रश्न है, आंसर कीजिए। ग्रीन बैंकिंग का क्या अर्थ है? तो साथियों यहाँ पर इसका सही जवाब क्या होगा? डी ऑप्शन। याद रखिएगा, पर्यावरण संरक्षी परियोजनाओं का वित्त पोषण करने वाले बैंक को कहा जाता है ग्रीन बैंकिंग। यहाँ पर डी ऑप्शन सही है। केसर के लिए राष्ट्रीय मिशन निम्नलिखित में से किस योजना के तहत एक उप योजना के रूप में लॉन्च किया गया है? तो केसर के लिए राष्ट्रीय मिशन जो है किस योजना के तहत एक उप योजना के रूप में लॉन्च किया गया है? तो याद रखिएगा यह है कृषि विकास योजना। निम्नलिखित में से कौन सा उपाय एक राष्ट्र की संपत्ति में वृद्धि नहीं करेगा? तो साथियों कौन सा उपाय है जो एक राष्ट्र की संपत्ति में वृद्धि नहीं करेगा? तो सब्सिडी के रूप में करों का पुनर्वितरण करके ये जो है राष्ट्र की संपत्ति में वृद्धि नहीं करेगा। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक किसके द्वारा प्रायोजित होते हैं? तो यहाँ पर 25 का सही जवाब है राष्ट्रीयकृत वाणिज्यिक बैंक। याद रखिएगा क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक जो है ये राष्ट्रीयकृत वाणिज्यिक बैंक द्वारा प्रायोजित होते हैं। भारत में जारी 500 रुपये के नोट पर निम्नलिखित में से किसे दर्शाया गया है? अब यहाँ से आपको 10 रुपये, 20 रुपये, 50 रुपये, 100 रुपये, 200, 500, 2000 सभी के पीछे कौन सा चित्र बनाया गया सभी को ध्यान रखना है। तो 10 रुपये की बात करें तो कोणार्क का सूर्य मंदिर है 10 रुपये पर। 50 रुपये पर हम्पी का रथ है, आप लोग नोट करते जाएं। 100 रुपये पर रानी की बाव है। 200 रुपये पर क्या है? सांची स्तूप है। 500 रुपये पर लाल किला है। तो यहाँ पर सही जवाब है लाल किला। और 2000 पर आप सभी जानते हैं मंगलयान। यहाँ से भी प्रश्न बन सकता है। प्रत्यक्ष कर का मुख्य रूप से प्रभाव किस पर पड़ता है?
साथियों, प्रत्यक्ष कर का मुख्य रूप से प्रभाव जो पड़ता है आय पर पड़ता है। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। पृथ्वी का अपना वायुमंडल क्यों है? चलिए बिल्कुल सिलेक्टेड क्वेश्चन है, फटाफट से आंसर बताइए। पृथ्वी का अपना वायुमंडल क्यों है? तो याद रखिएगा गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण पृथ्वी का अपना वायुमंडल है। और गुरुत्वाकर्षण बल का पता किसने लगाया था? तो न्यूटन ने लगाया था। संगमरमर खाली स्थान की एक कायांतरित चट्टान है। देखिए साथियों, संगमरमर को ही कहा जाता है कैल्शियम कार्बोनेट, जिसका फॉर्मूला होता है सी ए सी ओ थ्री, और संगमरमर जो है एक कायांतरित चट्टान है। तो यहाँ पर सही जवाब क्या होगा? संगमरमर जो है चूने का पत्थर का एक क्या है? कायांतरित चट्टान। भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कल भी हमने आपको बताया था के टू, जिसको गॉडविन ऑस्टिन भी बोला जाता है, और यह विश्व की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है, जिसकी ऊंचाई 8611 मीटर है के टू की। ध्यान रखेंगे, भारत की सबसे ऊंची चोटी और विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट, यह विश्व की सबसे ऊंची चोटी है। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागरमाथा कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी बोत्सवाना की मुद्रा है? चलिए इकतीस के लिए आंसर कीजिए। बहुत ही सोच समझकर इस मॉडल प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चंस को ऐड किया गया है, इसलिए एक भी क्वेश्चंस को मिस ना करें। तो बोत्सवाना की मुद्रा क्या है? तो साथियों इसका सही जवाब है बोत्सवाना की मुद्रा है पूला। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है पूला, याद रखिएगा। डॉलर अमेरिका, अमेरिका की मुद्रा पूछे क्या है तो डॉलर है। जापान का पूछा गया था एक बार तो येन। जापान की मुद्रा क्या है तो येन, ध्यान रखें। आकार के संदर्भ में मंगल का हमारे सौरमंडल में कौन सा स्थान आता है? आकार के संदर्भ में बताना है। देखिए वायुमंडल की बात करें तो सॉरी सौरमंडल की बात करें तो सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह जो है बृहस्पति आता है पहले स्थान पर। दूसरे स्थान पर कौन आता है? तो आकार में दूसरे स्थान पर आता है शनि, और तीसरे स्थान पर अरुण आता है, चौथे स्थान पर वरुण, पांचवें पर पृथ्वी, छठे पर शुक्र और सातवें स्थान पर आता है मंगल। तो आकार के संदर्भ में मंगल का हमारे सौरमंडल में कौन सा स्थान है? तो याद रखिएगा सातवां स्थान है। और सूर्य से दूरी के क्रम में पूछे तो सबसे पहले देखिए सन हो गया सूर्य, सूर्य से सबसे नज़दीक क्या है? बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल। यानी सूर्य से दूरी के क्रम में मंगल जो है चौथे स्थान पर आता है और हमारा पृथ्वी जो है तीसरे स्थान पर। तो इन सभी फैक्ट को ध्यान रखें।
निम्नलिखित में से कौन सा इराकी शहर टिग्रिस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो साथियों इसका सही जवाब है ये है बगदाद। याद रखिएगा बगदाद इराक की राजधानी है। इनमें से किस राज्य में सर्वाधिक संख्या में कॉटन मिले हैं और उनमें से अधिकांश कपड़े के बजाय सूत का उत्पादन करती है? तो ये हो जाएगा तमिलनाडु। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। ऑप्शन के हिसाब से आंसर क्या होगा? तमिलनाडु। याद रखिएगा भारत में कपास का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य पूछे तो गुजरात, दूसरे स्थान पर तेलंगाना आता है, फिर महाराष्ट्र आता है। सभी को ध्यान रखें कपास को सफ़ेद सोना भी कहा जाता है। चलिए आगे देखिए, उत्तरी भारत के राज्यों में कपास की खेती खाली स्थान कृषि ऋतु के दौरान की जाती है। तो प्यारे साथियों उत्तरी भारत के राज्यों में कपास की जो खेती है ये खरीफ कृषि ऋतु के दौरान की जाती है। तो यहाँ पर 35 का आंसर बी हो जाएगा खरीफ। कपास की बात करें तो कपास की खेती सबसे अधिक काली मिट्टी में होती है। काली मिट्टी को रेगुर मृदा भी कहा जाता है, ध्यान रखें। तटों से हल्की समुद्र अभिमुखी ढलान को क्या कहते हैं? तो साथियों तटों से हल्की समुद्र अभिमुखी ढलान को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा महाद्वीपीय कगार। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी क्या थी? तो साथियों महाराजा रणजीत सिंह की राजधानी लाहौर थी। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। अच्छा, लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? तो याद रखिएगा उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था, जिसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था। इस्लामाबाद ये पाकिस्तान की राजधानी है। जैन अवेस्ता खाली स्थान के साथ जुड़ा हुआ है। तो प्यारे साथियों जैन अवस्था जो है ये पारसी धर्म के साथ जुड़ा हुआ है। यहाँ पर पहला ऑप्शन सही है। गांधी जी ने किस वर्ष में असहयोग आंदोलन की शुरुआत किया था? तो साथियों यहाँ पर उनचालीस का आंसर क्या हो जाएगा? तो असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी 1920 में, 1 अगस्त 1920 से, और वापस लिया गया था इसे फरवरी 1922 में। किसके कारण वापस लिया गया था? तो चौरी चौरा हत्याकांड के कारण। तो इसे भी ध्यान रखें इस फैक्ट को। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? चलिए 40 के लिए आंसर कीजिए आप सभी। इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था?
तो साथियों यहाँ पर 40 का आंसर अगर आप लोगों ने ऑप्शन सी दिया है तो आपका बिल्कुल सही जवाब है, भगत सिंह ने इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया है। अच्छा, करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो याद रखिएगा 1942 में, 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन होता है, जिसमें महात्मा गांधी के द्वारा करो या मरो का नारा दिया गया था। ध्यान रखेंगे। बाल गंगाधर तिलक की बात करें तो इन्होंने क्या नारा दिया था? तो स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसे भी ध्यान रखें। सुभाष चंद्र बोस ने क्या नारा दिया था? तो तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। इन सभी फैक्ट को ध्यान रखें। चलिए आगे देखिए, त्रिमूर्तियों में सृष्टिकर्ता देवता होने के बाद भी आजकल किस देवता की पूजा बहुत कम की जाती है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है ब्रह्मा देवता, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, बुक्का प्रथम प्राचीन भारत के इनमें से किस राजवंश का संस्थापक था? चलिए साथियों आप सभी 42 के लिए फटाफट से आंसर बताएंगे। बुक्का प्रथम जो है प्राचीन भारत के इनमें से किस राजवंश का संस्थापक था? तो बहुत ही सिंपल है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो 42 का आंसर यहाँ पर ऑप्शन बी संगम वंश। तो बी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, संगम वंश। देखिए हरिहर एवं बुक्का दो भाई थे, इन्होंने 1336 में, कब? इन्होंने 1336 में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी और विजयनगर साम्राज्य पर टोटल 4 वंशों ने शासन किया। कौन कौन से? संगम वंश आता है, सालू वंश आता है, तुलु वंश आता है और अराविडु वंश। इन 4 वंशों ने विजयनगर साम्राज्य पर शासन किया। विजयनगर साम्राज्य की राजधानी कहाँ पर थी? हम्पी, जो कि कर्नाटक में है। सभी फैक्ट को ध्यान रखें। चलिए आगे देखिए, 24 पहाड़ियों के साथ सूर्य देवता के रथ के रूप में कौन सा मंदिर बना गया है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? 43 का डी ऑप्शन, कोणार्क का सूर्य मंदिर, याद रखिएगा। देखिए कोणार्क का सूर्य मंदिर जो है ये किस राज्य में है? तो उड़ीसा के पुरी में है। उड़ीसा के पुरी में कोणार्क का सूर्य मंदिर है और इसे ब्लैक पेगोडा के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा, ब्लैक पेगोडा कहा जाता है। अच्छा, कोणार्क के सूर्य मंदिर को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में कब शामिल किया गया? तो इसे भी याद कर लीजिए, 1984 में। कब शामिल किया गया? तो 1984 में। चलिए आगे देखिए, मगधी भाषा निम्नलिखित में से किन किन जिलों में बोली जाती है?
चलिए आंसर कीजिए फटाफट से। मगधी भाषा जो है किन किन जिलों में बोली जाती है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? गया एवं पटना जिले में। पहला ऑप्शन आपका सही है। आगे देखिए, साइमन कमीशन पटना कब आया? देखिए साइमन कमीशन की नियुक्ति जो है ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने सर जॉन साइमन के नेतृत्व में किया था साल 1928 में, याद रखिएगा। इस कमीशन में देखिए एक भी भारतीय सदस्य नहीं था। और यह पटना कब आया था? तो डेट पूरा याद रखिएगा 28 नवंबर 1928 को, जो कि डी ऑप्शन में दिया गया है। चलिए आगे देखिए, भारतीय समाजवादी दल का विभाजन दो दलों सीपीआई और सीपीआईएम में किस वर्ष हुआ था? चलिए छियालीस के लिए आंसर कीजिए फटाफट से। तो इसका सही जवाब हो जाएगा छियालीस का ऑप्शन ए उन्नीस सौ बासठ में, याद रखिएगा कब? उन्नीस सौ बासठ में। चलिए आगे देखिए, अठारहवीं शताब्दी में भारत में फ्रांसीसियों के सफल न होने का निम्नलिखित में से कौन सा एक कारण था? तो देखिए सबसे प्रमुख कारण जो था ये था उनकी व्यापार कंपनी फ्रांसीसी सरकार पर बहुत ही अधिक निर्भर थी, इसीलिए अठारहवीं शताब्दी में भारत में फ्रांसीसियों के सफल न होने का ये सबसे प्रमुख कारण रहा है, ध्यान रखेंगे। अब चलिए यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट को बता देते हैं। जैसे कि देखिए फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब होती है? तो याद रखिएगा सोलह सौ चौंसठ में। पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब होती है? तो चौदह सौ अंठानवे में। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह सौ ईस्वी में। और जिस समय अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है उस समय कौन मुगल सम्राट था? तो अकबर। इन सभी को ध्यान रखें। चलिए आगे देखिए, इनमें से कौन एक बंदरगाह भारत के पश्चिमी तट पर अवस्थित नहीं था? तो चलिए इसका आंसर बता देते हैं। सही जवाब है मोटूपल्ली। मोटूपल्ली बंदरगाह ये भारत के पूर्वी तट पर स्थित था, न कि पश्चिमी तट पर। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा भारतीय वायुसेना के हेरिटेज सेंटर का उद्घाटन किया। चलिए करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा कहाँ पर? चंडीगढ़ में। आगे देखिए, नेशनल क्वांटम मिशन के तहत कितने करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं? तो याद कर लीजिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, छः हज़ार करोड़, जो कि सी ऑप्शन में दिया गया है। कितने हज़ार? छः हज़ार करोड़। किस राज्य ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के सर्वोत्तम कार्यान्वयन के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार जीता है?
तो ये जीता है किस राज्य ने? तो इसका सही जवाब है कर्नाटक राज्य ने। केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने किस शहर में पीएम जन औषधि केंद्र का उद्घाटन किया? तो याद रखिएगा ये क्या है, सिकंदराबाद में। डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। चलिए आगे देखिए, सौर ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में किस समय बदलती है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है प्रकाश संश्लेषण के दौरान। याद रखिएगा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान सौर ऊर्जा जो है रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। पुष्पों के मादा जनन अंग को क्या कहते हैं? चलिए चौवन के लिए आंसर कीजिए। तो पुष्पों के मादा जनन अंग को क्या कहते हैं? तो इसका सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन। देखिए इंग्लिश में दिया गया है कैरपेल, याद रखना है। आगे देखिए, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ सामान्यतः मूत्र में पाया जाता है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? पचपन का ऑप्शन बी, याद रखिएगा क्रिएटिनिन। क्रिएटिनिन पदार्थ जो है ये सामान्यतः मूत्र में पाया जाता है। वृद्धि हार्मोन कार्य करता है। देखिए वृद्धि हार्मोन एक प्रोटीन पर आधारित पेप्टाइड हार्मोन है और ये कार्य क्या करता है? तो हमेशा विकास प्रोत्साहक के रूप में कार्य करता है। आगे देखिए, मछली से प्राप्त कॉड लीवर तेल किस विटामिन के प्रसिद्ध समृद्ध स्रोत है? तो मछली से जो प्राप्त होता है कॉड लीवर, उसमें विटामिन डी होता है प्रचुर मात्रा में। यहाँ पर संतावन का सी ऑप्शन सही है। विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? तो कैल्सीफेरॉल, याद रखिएगा। चलिए आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस कोशिकांग को कोशिका का प्रोटीन कारखाना कहा जाता है? तो बहुत ही सिंपल है, कोशिका का प्रोटीन कारखाना कहा जाता है किसे? तो ये कहा जाता है राइबोसोम को। माइटोकॉन्ड्रिया को पावर हाउस कहा जाता है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन से फायरवॉल का फायरवॉल का एक की फंक्शन है? तो साथियों फायरवॉल एक नेटवर्क को अनऑथराइज्ड एक्सेस पर बचाता है। यहाँ पर सही जवाब होगा मॉनिटरिंग का काम करता है। एक ताजे अंडे को नमक के पानी में डालने पर क्या होता है? तो बहुत ही सिंपल है, याद रखिएगा, ये तैरने लगता है। एक ताजे अंडे को नमक के पानी पर डालने पर अंडा तैरता है, क्योंकि नमक के घोल का घनत्व जो होता है अंडे के घनत्व से अधिक होता है। चलिए आगे देखिए, वायु में जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान पर ध्वनि की गति क्या होगी?
तो याद रखिएगा 331 की क्या होगी? तो 331 मीटर प्रति सेकंड। आकाश या समुद्र की नीलिमा को मापने के यंत्र को कहा जाता है। चलिए बासठ के लिए आंसर बताएंगे फटाफट से। तो इसे क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा इसे कहा जाता है साइनोमीटर, जो कि सी ऑप्शन में दिया गया है। बैरोमीटर से वायुमंडलीय दाब को मापा जाता है। चलिए आगे देखिए, जैसे ही एक तरल पदार्थ की मुक्त सतह से गहराई बढ़ती है, तरल द्वारा डाला गया दबाव क्या होता है? तो याद रखिएगा ये बढ़ जाता है। ब्राउनी गति की खोज किसने किया था? तो याद कर लीजिए, पूछा जा सकता है, ब्राउनी गति की खोज किया था रॉबर्ट ब्राउन ने। यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। चलिए आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन दूध के खट्टे होने को प्रेरित करता है? तो साथियों दूध के खट्टे होने, होने को प्रेरित करता है लैक्टिक एसिड, डी ऑप्शन में दिया हुआ है lactic acid. Bullet proof jacket बनाने के लिए खाली स्थान तंतुओं का उपयोग किया जाता है। तो बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए इसमें केवलर, याद रखिएगा क्या होगा, केवलर तंतुओं का प्रयोग किया जाता है। कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है? चलिए इस प्रश्न को डायरेक्ट याद कर लीजिए। कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन की प्रतिशत मात्रा होती है सत्ताईस दशमलव तीन, डी ऑप्शन में दिया गया है। बॉक्साइट का एक अयस्क खनिज कौन सा है? तो यहाँ पर सही जवाब क्या होगा? एल्युमिनियम। याद रखना है, बॉक्साइट एल्युमिनियम का एक क्या है? अयस्क है। यहाँ पर पहला ऑप्शन सही है। पानी के एक मोल में कितने अणु मौजूद है? तो इसका सही जवाब है छः दशमलव जीरो दो गुना दस पर पावर तेईस अणु। N A H C O three खाली स्थान का रासायनिक सूत्र है। तो बहुत ही सिंपल है, N A H C O three sodium bicarbonate, जिसे बेकिंग सोडा या खाने वाला सोडा भी कहा जाता है, याद रखिएगा। तो साथियों चलिए आज के लिए इतना ही। नीचे देखिए यहाँ पे आंसर दिए गए हैं, एक से लेकर सत्तर तक आंसर है और इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो साथियों सेशन पसंद आया हो तो जाते जाते सेशन को एक लाइक ज़रूर करते जाएं।